What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। बहुत शानदार बात बोली गई है यहाँ पर। ये एक इंसान का रवैया बताता है, अगर कोई प्रॉब्लम सामने आती है या फिर कोई अपॉर्चुनिटी सामने आती है तो वो उसको कैसे टैकल करता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये बोला गया कि जब परिवर्तन की हवाएं बहती हैं, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो उसके सामने दीवार बना देते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपना विंडमिल बना लेते हैं, यानी कि एक तरीके से उसे एनर्जी जनरेट करते हैं। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे कि आप लोग इसको ऐसे बोल सकते हैं, अगर कोई अपॉर्चुनिटी आप लोगों के सामने आ रही है, कुछ लोग तो ये बोले यार ये मेरे काम की नहीं है, और कुछ लोग ये बोले वाओ ये तो बहुत काम किया यार, इसको यूटिलाइज किया जा सकता, किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर आप लोगों को समझाता हूं। जैसे मान लीजिए एक कंपनी है, एक कंपनी ने एक पर्टिकुलर कंट्री के अंदर अपने कुछ लोगों को भेजा और ये बोला कि देख कर आओ उस कंट्री में क्या कोई जूते पहन सकता है, क्या उस कंट्री में जूते का बिजनेस व्यापार किया जा सकता है। तो जब कंट्री के लोग वहां पर गए देखने के लिए वहां पर कंपनी के उस कंट्री में, तो उन्होंने देखा कि वहां पर कोई भी लोग जूते नहीं पहन रहा है। तो उन्होंने अपने सीईओ का आकर बोला वहां पर जूते नहीं बेचे जा सकते, वहां पर तो कोई भी जूते नहीं पहनता है। फिर यहां पर दूसरी कंपनी के लोग गए, अब दूसरी कंपनी के लोगों ने जाकर देखा, अब देखा यार यहां पर तो कोई भी जूते नहीं पहनता है, यहां पर तो हर एक इंसान को जूते पहनाए जा सकते हैं, बहुत बड़ी मार्केट है। तो सिचुएशन एक ही थी, एक ने देखा कि कोई भी जूते नहीं पहनते तो इसलिए कोई जूते नहीं पहनेगा, दूसरे ने देखा कोई भी जूते नहीं पहनता, भैया सब जूते पहन सकते हैं यहाँ पर। तो ये होता है बेसिकली देखने का नजरिया। अब आप लोग किस तरीके से उसको देखते हैं, कुछ तो ये बोलते हैं कि प्रॉब्लम आ गई है यार, अब इससे कुछ ना कुछ सिखा के जाएगी, कुछ अच्छा बना के जाएगी हमको। कुछ ये बोलते हैं यार ये प्रॉब्लम मेरे सामने क्यों अगर खड़ी हो जाती है। तो ये अब तरीका है कि आप लोग उसको कैसे देखते हैं, या तो उसमें अपॉर्चुनिटी ढूंढे, उसमें एक सीखने का नया नजरिया देखें, और या फिर माथे पर सर, माथे पर हाथ रखकर बैठ जाए और सर को दीवार में मारे कि यार मेरे साथ ही क्यों ऐसा हो रहा है, और अपनी लाइफ को जो है ये बोले कि यार मेरी लाइफ बर्बाद है। तो अब डिसाइड कीजिए कि आप लोगों को किस कैटेगरी में रहना है। आज जो आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है यहाँ पर है रेनडियर लेक, जाकर मैप में नहीं हारेगा कहां पर ये लोकेटेड है, फिर इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आज के the Hindu newspaper में। तो आइए आज के आर्टिकल्स के ऊपर नजर डालते हैं एक एक कर कर, और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। पर लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर कोविड नाइन्टीन का जो एनालिसिस है उसके ऊपर हम लोग नजर डाल लेते हैं। टोटल मिलाकर आज की डेट में जो केस हो चुके हैं वो हो चुके हैं यहाँ पर ये 3.2 मिलियन, यानी कि 32 लाख केस पूरे हो चुके हैं यहाँ पर। ये नंबर मुझे काफी अच्छा लगा। जो रिकवर वाले लोग हैं यहाँ पर, यानी कि जिनको बीमारी हुई है वन बाई थर्ड के करीब जो लोग हैं वो रिकवर कर चुके हैं, यानी कि 10 जो यहाँ पर लाख के करीब जो लोग हैं वो रिकवर कर चुके हैं, 1 मिलियन और 3 मिलियन यहाँ पर बीमार है। 32 लाख लोगों में से आप लोग बोल सकते हैं कि 10 लाख के करीब जो लोग हैं वो रिकवर कर चुके हैं, यानी कि वन बाई थर्ड जो लोग हैं वो यहां पर इस बीमारी से अपना जान बचाकर आ चुके हैं। अगर यहां पर बात करें तो यह 2,28,000 लोग आज के डेट में इसके भेंट चढ़ चुके हैं इस बीमारी के।
जो कि काफी दुखद घटना आप लोग बोल सकते हैं। टॉप पोजीशन पर USA है, जैसे 1 मिलियन के करीब लोग रिकवर कर चुके हैं, 10 लाख के करीब। इसी तरीके से अकेले USA के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेंगे कि 10 लाख केस है, अकेला USA टॉप पर बैठा हुआ है। इसके बारे में भी आर्टिकल है, थोड़ा सा नजर डालेंगे वहां पर। और टोटल यहां पर इकसठ हजार के करीब जो लोग हैं USA में डेथ हो चुकी है। बाकी यहां पर स्पेन के अंदर भी काफी ज्यादा केस हैं, लगभग यहां पर 2 लाख से ऊपर है, इटली के अंदर 2 लाख से ऊपर है। तो तीन कंट्री ऐसी हैं यहां पर जहां 2 लाख से ऊपर केस है। बाकी 1 लाख से ऊपर अगर आप लोग देखेंगे तो फ्रांस, UK, जर्मनी और तुर्की, ये 1 लाख से ऊपर केस है। रसिया भी 1 लाख की कैटेगरी में आने वाला है और ईरान भी यहां पर ही है। चाइना, ब्राजील, कनाडा, बेल्जियम और नीदरलैंड, ये कंट्री है जहां पर काफी सारे केस देखने को मिल रहे हैं। इसी के साथ में अगर आप लोग देखेंगे 38,000 यहां पर नीदरलैंड के अंदर हैं, तो हम लोग भी पास में ही आ गए। यहां पर हमारी कंट्री में 33,000 केस हो चुके हैं। पर लेकिन अगर मरने वालों की संख्या में बात करें तो एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं, हमारी कंट्री में मरने वालों की संख्या अभी काफी कम है एज कंपेयर टू अगर यहां पर भी देखते हैं, यहां पर इतने ही केस हैं, हमारी कंट्री में भी लगभग इतनी केस हैं, यहां पर मरने वालों की संख्या लगभग 5,000 है और हमारे यहां पर 1,000 है। तो ये एक अच्छी बात बोल सकते हैं कि हमारी कंट्री में अब तक सिचुएशन को हम लोग नॉर्मलाइज कर पा रहे हैं। अगर अपनी कंट्री में बात करें सबसे ज्यादा केस किस राज्य से निकल कर आए हैं तो है यह है महाराष्ट्र। देख सकते हैं अकेले 10,000 के करीब केस महाराष्ट्र से हैं और लगभग मोटे मोटे तौर पर यहां पर लगभग 500 के करीब डेथ या फिर 432 जो लोग हैं यहां पर महाराष्ट्र के अंदर यहां पर इस बीमारी से आज के डेट में हमारे बीच में नहीं है। गुजरात, दिल्ली, मध्य प्रदेश और राजस्थान के बारे में बात करें, राजस्थान और तमिलनाडु और इसी के साथ में उत्तर प्रदेश, यहां पर सब जगह दो-दो हजार से ज्यादा केस अब हो चुके हैं। यानी कि हमारी कंट्री में जो रफ्तार है वो अप्रोक्सीमेशन ये लगा जा रहा है कि डेली लगभग 1000 के करीब केस आ रहे हैं डेली, और इसी के साथ में लगभग 50 से 60 लोगों की जान जा रही है डेली। तो ये रफ्तार तो लॉकडाउन के चलते हमारी कंट्री में देखने को मिल रही है। आगे सिचुएशन कैसी होगी 3 मई के बाद में, तो उसके बारे में हम लोग बाद में जानेंगे। कल के दिन एक काफी बड़ी एक बुरी खबर आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। हमारी इंडस्ट्री का एक सितारा अब हमारे बीच में नहीं रहा। एक ऐसा शानदार प्लेयर आप लोग बोल सकते हैं इंडस्ट्री का, जो कि जो भी किरदार निभाया उस किरदार में जान डाल दी। यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि जिस किरदार को इन्होंने ले लिया वो किरदार भले ही मूवी पिट गई हो, पर वो किरदार आज भी याद किया जाता है। तो इस तरीके की आप लोग ये पर्सनैलिटी इनको बोल सकते हैं। कैंसर के साथ में लड़ते लड़ते ये आखिर में एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि इनकी जिंदगी ने कैंसर के सामने घुटने टेक दिए। काफी लंबे समय से इनको कैंसर चल रहा था और इसी के चलते ये फिर भी अपनी जो काम है उस पर फोकस दे रहे थे, फिर भी ये मूवीज कर रहे थे। तो ये होता है एक इंसान का जज्बा। तो किसी भी पर्सनैलिटी के बारे में आप लोग कुछ जाने तो देखें कि जब समस्या आती है तो वो कैसे अप रिएक्शन देता है, तो उससे ये चीजें आप लोग सीख सकते हैं आप, आप काफी शानदार तरीके से। और एक और बात यहां पर मैं बोलना चाहूंगा जो मैंने कल भी बोली थी, वो ये बात है कि इंसान जीता ऐसे है जैसे वो कभी मरेगा ही नहीं और मर ऐसे जाता है जैसे कभी था ही नहीं। तो इसलिए जिंदगी को हमेशा इंजॉय करने की कोशिश कीजिए, किया कीजिए, क्योंकि पता नहीं है जिंदगी में कितना टाइम बचा हुआ है, किसकी जिंदगी कब खत्म हो जाए। तो इसलिए कोशिश करनी है कि फालतू की चीजों में अपना टाइम वेस्ट नहीं करके अपनी जिंदगी को अच्छे से आप लोगों को एंजॉय करना है।
तो भगवान अल्लाह गॉड जो भी आप लोग बोलें इनकी आत्मा को शांति दें। और एक तरीके से आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से अपनी लाइफ को लीड कर कर गए। तो इस तरीके से आप लोगों को जो भी अच्छा लगता है इनकी लाइफ से वो आप लोग एक तरीके से ले सकते हैं और अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नजर डालते हैं आज के आर्टिकल्स के ऊपर। कई सारे इंटरेस्टिंग शानदार आर्टिकल हैं। कुछ चीजें तो ऐसी हैं जो रिपीटिशन में है, पर कुछ चीजें ऐसी हैं जो काफी इंटरेस्टिंग है। जैसे ये आज का सबसे बेस्ट आर्टिकल मैं आप लोगों को बोलूंगा। अफगानिस्तान की जो पीस डील चल रही है उसमें इंडिया को अपना रोल प्ले करना चाहिए। तो कोविड नाइनटीन से हटकर कुछ सामने निकल कर आया, तो इसके बारे में हम लोग नजर डालेंगे। कोविड नाइनटीन से रिलेटेड जो भी आर्टिकल है उनको कंबाइन कर कर मैं डिस्कस करूंगा, देखेंगे क्या क्या बातें की जा रही है। ब्राजील के बारे में है, यहाँ पर ब्राजील के बारे में ज्यादा तो जानने की जरूरत नहीं है, पर हाँ लोकेशन वगैरह हम लोग एक बार देख लेंगे ताकि आप लोगों को पता चले। और इसी के साथ में कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को बताऊंगा जो हमारी कंट्री और ब्राजील से रिलेटेड है अभी रिसेंट की, तो उससे रिलेटेड आप लोगों का एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, तो उन पॉइंट पर नजर डालेंगे। यहाँ पर ब्राजील की पॉलिटिक्स दिखाई गई है, उनकी कंट्री की इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो थोड़ी खस्ता चल रही है। यहां पर ये काफी इंटरेस्टिंग <laughs> आर्टिकल है, हालांकि मतलब इंटरेस्टिंग आर्टिकल नहीं, इंटरेस्टिंग इंसान से रिलेटेड आर्टिकल है। यहाँ पर मैं आप लोगों को छोटी सी एक कहानी सुनाना चाहूंगा, यहाँ पर आप लोग थोड़ा सुनिएगा उसको, थोड़ा सा गलत तरीके से मत लीजिएगा। एक बात यहाँ पर जो बोली गई है वो ये है, एक डॉक्टर था और एक वैद्य था। डॉक्टर और वैद्य में कहीं ना कहीं जो वैद्य हैं वो पुराने बेचारे नुस्खे बना बना कर दिया करते हैं हमारी कंट्री में, और जो डॉक्टर हैं, डॉक्टर आप लोगों को पता है डिग्री वगैरह लेके बिल्कुल अलग तरीके से अपना अपनी लाइफ को लीड करते हैं। पर लेकिन उनकी दुकान जो थी आसपास में थी, तो वैद्य के पास में बहुत सारे लोग आया करते थे, डॉक्टर के पास में कोई ज्यादा लोग आया नहीं करते थे। तो उसने सोचा कि ऐसा वैद्य करता क्या है, मैं भी तो देखूं। तो कोई बीमारी नहीं थी इसको डॉक्टर को, और ये वैद्य के पास में गया, बोला मेरे पेट में दर्द है। तो वैद्य ने भैया दवाई ववाई दी उसको। तो डॉक्टर फिर दो तीन दिन बाद गया कि बोला यार दर्द तो ठीक नहीं हुआ है, फिर से गया कि बोला मुझे दर्द ठीक नहीं हुआ है। तो फिर डॉक्टर ने उसको वैद्य ने उसको दवाई दी। तो यही प्रोसीजर जो है वो तीन चार बार चलता रहा। जब ये प्रोसीजर तीन चार बार चलता रहा, डॉक्टर को लगा यार काफी परेशान कर दिया वैद्य को, चलो अब अगली बार जाकर बोल देता हूं कि हाँ भैया एक खुराक और दे दो, बस अब मैं ठीक हो जाऊंगा, ठीक है, या फिर मैं ठीक हो गया हूं। तो जब लास्ट टाइम ये गया तो वैद्य को लगा, वैद्य को पता चल गया कि जो जो भी उसने दवाइयां दी हैं वो तो दर्द अब तक ठीक हो जाना चाहिए था, तो दर्द ठीक नहीं हुआ, इसका मतलब इसको कोई इसको कोई रोग ही नहीं है। तो फिर वैद्य ने क्या किया, एक तरीके से गोबर उठा लिया कई सारे जानवरों का और मिक्स किया और उसकी पुड़िया बना के दे दी, क्योंकि आप लोगों को पता है, पता चलता नहीं है वैद्य जो देते हैं उसमें क्या क्या मिला रहता है। तो डॉक्टर गया, डॉक्टर ने बोला कि हाँ अब ठीक हो गया है। तो वैद्य ने बोला कि माना तो है तू, तू पर माना है गोबर खा गई, ठीक है। तो वो बात यहां पर बोली गई है। तो ये बात इंप्लीमेंट होती है जब मैं डोनाल्ड ट्रंप साहब के बारे में यहां पर ये पढ़ रहा था, यहां पर लिखा गया कि इनको कई सारी साइंटिफिक एडवाइस दी गई, अलग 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 जो एक तरीके से पर्टिकुलर फील्ड के ज्ञाता है उनके द्वारा, पर लेकिन जो इनका अस्थिर जो प्रवृत्ति है इनकी, इन्होंने उनकी बात नहीं मानी और इसी के चलते आज के डेट में जो USA है वो टॉप पर है किसमें, कोविड नाइनटीन के केस में। यानी कि जिस लोग ने भी इनको सजेशन दिया कोविड नाइनटीन को टैकल करने के लिए, इन्होंने किसी की नहीं मानी, बस अपनी चलाते रहे। तो वो कहावत मुझे एकदम यहां पर याद आ गई। तो ये आज की डेट में भी यहां पर ये बोल रहे हैं, जब कल मैंने इनका ट्वीट देखा एक, तो यहां पर इनके द्वारा बोला गया कि हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा केस इसलिए हैं क्योंकि हम लोग उनको चेक कर पा रहे हैं, वरना और कंट्री में और भी ज्यादा हैं। चलिए ये मान लेते हैं आपकी कंट्री में केस इसलिए हैं कि वो आप लोग चेक कर पा रहे हैं, पर लेकिन केस कोई कम नहीं है, यहाँ पर 10 लाख के करीब केस आप लोगों के देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके से आखिर जो सिचुएशन बनी हुई है, तो चेक करके चलो केस तो आ रहे हैं, आप लोगों ने रोका क्यों नहीं उनको। तो ये कंडीशन अगर आप लोग देखें यहां पर, इनका एक तरीके से वो भी बात मुझे याद आ रही है, जब पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से बाहर निकले थे तो उस टाइम पे इनके द्वारा बोला गया था कि प्रकृति जो है वो अपने आप को अपने आप ठीक कर लेती है, ठीक है, यानी कि क्लाइमेट चेंज जैसी कोई चीज नहीं होती है। अब वही बात मुझे फिर से याद आ गई। अब यहां पर जब प्रकृति अपने आप को अपने आप ठीक कर रही है तो अब आपको क्यों मिर्ची लग रही है? तो प्रकृति तो अपने आप को ठीक करती है, प्रकृति अपने आप को ठीक भी कर रही है, अब आपको दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए, अब आपको क्या दिक्कत हो रही है? तो वही बातें हैं सारी, अब फिर से वही डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं और वही सिचुएशन है। तो ये कुछ बातें थी जो इनके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। देखिए लाइफ में ना हर एक पर्सनैलिटी से आप लोग कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। यहां पर एक अस्थिर प्रवृत्ति का आदमी किस तरीके से पूरी कंट्री को बर्बाद कर सकता है, उसका एक जीता जागता उदाहरण है आप लोगों के सामने डोनाल्ड ट्रंप साहब। क्या हालत आज के में USA की इन्होंने बना दी है। एक पोजीशन हुआ करती थी बराक ओबामा साहब के टाइम पर USA की, कुछ कहता था USA तो दुनिया सुनती थी, आज के डेट में कुछ कहता है USA तो खुद उनकी कंट्री के लोग नहीं सुनते हैं। तो ये सिचुएशन आज के डेट में क्रिएट हो गई है। ये भी कोविड नाइन्टीन के बारे में ही है। यहां पर बात की जा रही है ऑनलाइन लर्निंग की लिमिटेशन के बारे में, तो इसके ऊपर यहां पर कुछ बातें की जा रही हैं और क्या इंपैक्ट पड़ रहा है वुमेन के ऊपर कोविड नाइनटीन का, तो वो बोला गया है, ठीक है। ये वाला आर्टिकल कई बार डिस्कस कर चुका हूं, थोड़ा सा एक बार और बता देता हूं। सबसे बड़ा इंपैक्ट तो देखिए, अगर आज के डेट में जो जॉब जाती है ना, अगर जॉब जाएगी वुमेन की, तो एक तरीके से एक साइड में तो है पुरुष और एक साइड में है महिला, तो पुरुष को पहले जॉब दी जाएगी जब नॉर्मल सिचुएशन होगी, वुमेन को बाद में जॉब मिलेगी, पहली बात। दूसरी बात यहां पर यह कि जो भी कोई प्रॉब्लम आती है, कोई पेंडेमिक आता है, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम वुमेन को पड़ती है। यानी कि अगर आप लोग देखें आज के डेट में बहुत सारे घरेलू हत्या के, हिंसा के जो एक तरीके से केस आ रहे हैं, वो वुमेन के चलते आप लोग यहां पर देख रहे हो। हस्बैंड को सैलरी नहीं मिल रही है, वुमेन के ऊपर गुस्सा उतारेगा, बच्चे कुछ कर रहे हैं वुमेन के ऊपर गुस्सा उतारेगा, घर में खाने के लिए नहीं है तो औरत के ऊपर गुस्सा उतारेगा। तो ये सारी सिचुएशन जो झेलनी पड़ती है वो झेलनी पड़ती है औरत को। तो ये कंडीशन यहां पर दिखाई गई कि कोई भी महामारी है, कहीं बाढ़ आ जाती है तो औरत को खाना बनाना है, किचन कहीं है नहीं है, खुले में बैठ के खाना बनाना है, कहीं बुरी कंडीशन हो गई वहां पर खुले में सोच करना है तो भी उसमें वुमेन को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है। इंसान तो आराम से नॉर्मली कहीं पर भी कुछ भी कर लेता है। तो ये सारी प्रॉब्लम जो नॉर्मली जिनको हम लोग प्रॉब्लम नहीं मानते हैं, वो सारी प्रॉब्लम नॉर्मली औरतों को झेलनी पड़ती है। तो जब भी कोई पेंडेमिक, जब भी कोई महामारी आती है तो सबसे ज्यादा एक अलग सा इंपैक्ट जो पड़ता हुआ आप लोगों को नजर आएगा, वो पड़ता हुआ नजर आएगा औरतों के ऊपर। तो यही बातें यहाँ पर बताई गई हैं। कार्टून है, कार्टून का भी देखेंगे यहाँ पर, और डेटा पॉइंट तो मैंने आप लोगों को बताई दिया। ये यहाँ पर ये सारा वही बेसिकली उनका एनालिसिस किया जाता है जो भी यहाँ पर रहता है। कार्टून में यहाँ पर है ममता दीदी, आप लोग जानते ही हैं वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं। एक साइड में तो कोविड नाइन्टीन से लड़ रही हैं और एक साइड में सेंट्रल गवर्नमेंट से लड़ रही हैं। आप लोगों को पता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ में <laughs> इनकी कभी नहीं बनती है। तो वही सारी चीजें यहाँ पर कार्टून की फॉर्म में दिखाने की बात की जा रही है। तो अच्छा कार्टून है, इंटरेस्टिंग कार्टून है। कार्टून को देखकर आप लोग क्रिटिकल मत हुआ करो, बस थोड़ा सा एंजॉय किया करो, क्योंकि कार्टून एक तरीके से आप लोगों का माइंड रिलैक्स कर कर कुछ नई चीजें सिखाने की, दिखाने की कोशिश करता है। तो उसको अलग तरीके से मत देखा करो, थोड़ा सा नॉर्मल तरीके से देखा करो। ओके, सबसे पहले कुछ बातें यहाँ पर ब्राजील के बारे में जान लेते हैं, जो मैंने अभी आप लोगों को बोला। ब्राजील के अंदर जो आज के में प्रेसिडेंट है उनका नाम है जैर बोल्सोनारो। नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आप लोगों को याद होगा 26 जनवरी जो अब की बार 2020 में जो हम लोगों ने सेलिब्रेट किया उसमें ये चीफ गेस्ट थे हमारी कंट्री में। डोनाल्ड ट्रंप साहब को बुलाया गया था, पर डोनाल्ड ट्रंप साहब के पास में टाइम नहीं था तो इसलिए ये आ गए थे। तो उन्होंने काफी अच्छा मौका खो दिया अपनी लाइफ में। आगे पता नहीं प्रेसिडेंट बनेंगे नहीं बनेंगे, कभी ऐसे आना होगा उनका नहीं आना होगा, पर लेकिन चलिए जो भी है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकता है। और इसी के साथ में यहाँ पर आज की डेट में जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो बहुत बुरी है और हेल्थ क्राइसिस भी कंट्री में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर जो सिचुएशन है वो उसके चलते यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वो बड़ी दुविधा में यहाँ पर फंस गए हैं। तो चलिए इनका इंटरनल पॉलिटिक्स चल रही है जो भी है यहाँ पर, तो वो हमारे काम के नहीं है। आप लोग यहाँ पर ये देखिए, ये है ब्राजील। अगर आप लोग इसको मैप में निहारेंगे अपनी कंट्री कंपेयर में, तो यह अपनी प्यारी कंट्री, यहाँ से अगर आप लोग आएंगे अफ्रीका को क्रॉस करते हुए तो आप लोग ब्राजील पहुंच जाएंगे। तो ब्राजील में कौन कौन सी कंट्री है, जो ब्राजील के पास कौन कौन सी कंट्री है जो टच करती है, तो यहां पर इनका नाम आप लोगों से पूछा जा सकता है, क्योंकि इंपॉर्टेंट तो एक तो यही है कि हमारी कंट्री के साथ में भी इनके काफी अच्छे रिलेशन है, खासकर चीफ गेस्ट भी हमारी कंट्री में रह चुके हैं। तो फ्रेंच गियाना, सुरीनाम, यह है Guyana, Venezuela, Colombia, Peru, Bolivia, Paraguay, Argentina, Uruguay, यानी कि मैक्सिमम कंट्री अगर आप लोग देखेंगे यहां पर ये टच करती हुई नजर आती है ब्राजील को। ठीक है, यहां पर ये वाली कंट्री कौन सी है जो यहां पर टच नहीं कर रही है, इसका नाम आप लोग बताइए, आप लोगों के लिए क्वेश्चन हो गया। और इसी के साथ में यहाँ पर जो अमेजन रिवर है इसका नाम आप लोगों ने सुना होगा। अमेजन फॉरेस्ट में काफी लार्ज स्केल पर आग लगी थी, तो इनके फॉरेस्ट को ही यहाँ पर एक तरीके से लंग्स कहा जाता है पृथ्वी का, क्योंकि बहुत लार्ज स्केल पर यहाँ पर ये फॉरेस्ट काफी बड़े हैं जिनमें आग लगी थी और काफी लार्ज स्केल पर ऑक्सीजन सप्लाई यहाँ पर ये करते हैं पृथ्वी के ऊपर, तो इसलिए लंग्स ऑफ द फॉरेस्ट भी, लंग्स ऑफ द अर्थ भी इनको कहा जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा अमेजन रिवर है यहाँ पर जो कि इन फॉरेस्ट के अंदर ही आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये कुछ बातें छोटी छोटी मगर मोटी बातें जो आप लोगों को पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, काफी इंटरेस्टिंग और काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और क्वेश्चन भी इतना ही इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एग्जाम में आप लोगों से पूछा जा सकता है। अफगानिस्तान में जो पीस डील चल रही है, हमारी कंट्री उससे बाहर है, यानी कि पीस डील का पार्ट हम लोग नहीं है। तो यहां पर हम लोग पीस डील का पार्ट नहीं है, तो इसी के चलते ये बात की जा रही है कि अफगानिस्तान पर जो चर्चा चल रही है भारत उसका पार्ट नहीं है, पर लेकिन भारत को अपने अवसर जो है वो पीछे नहीं छोड़ना चाहिए, भारत को लगा रहना चाहिए, उस पीस डील का अपने आप को पार्ट बनाने की जरूर कोशिश करनी चाहिए। आखिर क्या क्या बातें हैं, सारी तमाम मुद्दे में यहां पर आप लोगों से डिस्कस करूंगा। पहले आप लोग अफगानिस्तान को एक बार मैप में निहार लीजिए, तब आप लोग ढंग से समझ पाएंगे। ये अपनी प्यारी कंट्री हो गई, यहां पर ये हो गया अफगानिस्तान, बीच में हो गया हमारा लंगोटिया यार पाकिस्तान। थोड़ा सा यहां पर आप लोग इसको निहारेंगे तो आप लोग समझ पाएंगे। अफगानिस्तान यहां पर हो गया, काबुल इसकी कैपिटल हो गई, आसपास वाली कंट्री यहां पर कौन सी है, पाकिस्तान हो गया, तुर्की, ये ईरान हो गया, तुर्कमेनिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान हो गया और यहां पर तजाकिस्तान हो गया। और यहां पर ये हमारी कंट्री का जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड एरिया है वो टच करता है। तो अगर कोई आप लोगों से पूछे कि क्या अफगानिस्तान हमको टच करता है, जी हां बिल्कुल टच करता है। रीजन क्या है, क्योंकि ऑफिशियल मैप जो हमारी कंट्री का भी बनाया गया था जम्मू एंड कश्मीर में चेंज कर कर जो, जो अभी स्टेट को यूनियन टेरिटरी बनाकर, तो उस टाइम पर यह पर्टिकुलर एरिया जो था ये यहां पर मैप में ये ऑफिशियल मैप हमारी कंट्री का दिखाया गया है, तो अफगानिस्तान यहां पर टच करता है। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछा जाए हमारी कंट्री के अंदर तो अफगानिस्तान टच करता है, ये याद रखना।
बाकी ये पाक ऑक्यूपाइड एरिया के अंदर यहां पर आता है। ओके, तो ये कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। ये साउथ एशिया की एक कंट्री है, अफगान अफगानी इसकी करेंसी है और काबुल इसकी कैपिटल हो गई और ये हो गया इसका फ्लैग। इसके बारे में आइए कुछ समझ लेते हैं क्या क्या बातें की जा रही है, फिर आप लोग क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। सबसे पहले यहां पर बोला जा रहा है, जैसे आप लोगों को पता है जब ईरान न्यूक्लियर डील के बारे में हम लोग बात करते हैं तो हम लोग उसमें बोलते हैं P five plus one. P five plus one यानी कि permanent five member. Permanent five member कौन से हैं? जैसे USA हो गया, UK हो गया, फ्रांस हो गया, इसी के साथ में चाइना हो गया, रसिया हो गया, तो ये परमानेंट फाइव मेंबर है। प्लस वन कौन है? प्लस वन है जर्मनी। तो परमानेंट फाइव प्लस वन जर्मनी मिलकर यहां पर काम करते हैं ईरान के अंदर शांति लाने के लिए, जब ईरान न्यूक्लियर डील की बात की गई थी जिससे डोनाल्ड ट्रंप साहब बाहर निकले थे और बराक ओबामा के द्वारा साइन की गई थी, उसी के पैटर्न पर यहां पर इसका नाम रखा गया है six plus two plus one. ठीक है, तो six plus two plus one जो ग्रुप है इसके बारे में अगर आप लोगों से कोई पूछे तो कंफ्यूज नहीं होना है। ये अफगानिस्तान में शांति वार्ता रखने के लिए यहां पर ये ग्रुप आप लोगों को news में देखने को मिलता है। इस ग्रुप में क्या है, इस ग्रुप में और इस ग्रुप में क्या डिफरेंस है वो आप लोग थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। यहां पर बोला गया सिक्स प्लस टू प्लस वन, तो जो प्लस वन यहां पर बोला गया है, प्लस वन को इटसेल्फ अफगानिस्तान को ही इसके अंदर रखा गया है। यानी कि ईरान न्यूक्लियर डील में जब हम लोग बात करते हैं पी फाइव प्लस वन, तो यहां पर ईरान को वैसे काउंट नहीं किया जा रहा है क्योंकि ईरान के साथ में सारे मिलकर डील कर रहे हैं। ठीक है, पर लेकिन यहां पर अफगानिस्तान को प्लस वन रखकर इसका पार्ट बनाया गया है। तो ईरान न्यूक्लियर डील में पी फाइव प्लस वन में उसको यहां पर एक तरीके से दिखाया नहीं गया है और यहां पर इसको दिखाया गया है six plus two plus one. अब सिक्स कौन है? सिक्स वो कंट्री है जो आज की डेट में अफगानिस्तान के साथ में बॉर्डर टच करती हैं, यानी कि जैसे जैसे चाइना हो गया, ईरान हो गया, पाकिस्तान हो गया, तजाकिस्तान हो गया, तुर्कमेनिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान हो गया। ठीक है, और बाकी दो कौन है फिर यहां पर? दो है यहां पर, जैसे यूनाइटेड स्टेट हो गया और रशिया हो गया, ये ग्लोबल प्लेयर है। एक कौन है? एक हो गया यहां पर अफगानिस्तान। अगर बात करें चाइना के बारे में तो यहां पर अगर मैप के हिसाब से आप लोग देखें, चाइना का भी थोड़ा सा बॉर्डर यहां पर दिखाया गया है जो कि चाइना के साथ में यहां पर टच करता हुआ आप लोगों को नजर आ रहा है। ठीक है, तो हल्का सा रीजन है यहां पर। तो टोटल मिलाकर आप लोग देखते हैं यहां पर ये कंट्री है जो अफगानिस्तान को टच करती है। आखिर अभी यहां पर मुद्दा क्या है? मुद्दा यहां पर यह है, अभी रिसेंटली अप्रैल 16 को एक मीटिंग हुई जिसमें इंडिया एब्सेंट था, यानी कि इंडिया इस मीटिंग का पार्ट नहीं था, जो कि अफगानिस्तान के फ्यूचर के बारे में यहां पर बात की जा रही है। और ऐसा कोई फर्स्ट टाइम नहीं हुआ कि इंडिया इसका पार्ट नहीं था, पहले भी ऐसा हुआ है। ठीक है, यानी कि पहले भी इंडिया पार्ट यहां पर नहीं रहा है। अगर बात करें 2010 में बात करें इंडिया को यहां पर इन्वाइट किया गया अटेंड करने के लिए लंदन कॉन्फ्रेंस अफगानिस्तान के ऊपर, पर हम लोगों ने उसको बीच हम लोगों ने उस मीटिंग को छोड़ा यहाँ पर, जो कि क्रूशियल मीटिंग थी। यहाँ पर जब बात की जा रही है तालिबान के साथ में ओपन टॉक की बात की जा रही थी। हम लोग बार बार जब भी तालिबान का नाम आता है तो हम लोग उससे बाहर निकल आते हैं। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा। जैसे यहां पर अफगानिस्तान पर डिस्कशन होता है तो यहां पर हमारी कंट्री बाहर रहती है, इसी के साथ में यहां पर बोला जाता है कि उन कंट्री को रखा जाता है जो अफगानिस्तान के साथ में बॉर्डर टच कर, बॉर्डर टच करती है। यानी कि हमारी कंट्री को इंटरनेशनल लेवल पर यह ये नहीं माना जाता कि हम लोग अफगानिस्तान के साथ में बॉर्डर टच करते हैं। रीजन क्या है? क्योंकि जो रीजन हमारा अफगानिस्तान के साथ में बॉर्डर टच करता है वो रीजन बेसिकली पाकिस्तान के कंट्रोल में है, तो इसलिए यहां पर इंटरनेशनल लेवल पर हमारा ये रीजन जो है वो पाकिस्तान के अंदर दिखाया जाता है और ये माना जाता है कि हम लोग इस पर्टिकुलर जो अफगानिस्तान के साथ में पार्ट नहीं है, कनेक्शन नहीं है। तो इसी के चलते 2001 से लेकर 2010 तक का जो इंडिया ने जो इंक्लू जो अब तक देख एक्सक्लूजन जो देखने को मिला है जो इंडिया का, वो आप लोग देखते हैं। पर लेकिन 2010 के बाद में इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने एक अलग ही पैटर्न लिया। इंडिया ने अफगानिस्तान के साथ में डील साइन की, एक तरीके से हिस्टोरिक डील उसको बोला गया, जिसको स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट बोला गया, एसपीए, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। तो यहां पर काफी कुछ हम लोगों ने यहां पर मिलकर अफगानिस्तान के साथ में अच्छे अच्छे स्टेप उठाए हैं। हमारी कंट्री की सबसे बड़ी पोजीशन क्या है जिसके चलते हमको इसका पार्ट नहीं बनाया जाता है। नॉर्मली हम लोग कहते हैं कि अफगानिस्तान में अगर शांति लानी है तो अफगानिस्तान के द्वारा उसको लीड किया जा रहा हो, अफगानिस्तान के द्वारा उसको ओन किया जा रहा हो और अफगानिस्तान के द्वारा उसको कंट्रोल किया जा रहा हो। यानी कि अगर कोई भी शांति यहां पर लेकर आनी है तो ये बिल्कुल ऐसी जैसे डेमोक्रेसी, जनता का रूल जनता के द्वारा जनता के लिए, यानी कि अफगानिस्तान के द्वारा लीड किया गया, अफगानिस्तान के द्वारा ओन किया गया और अफगानिस्तान के द्वारा कंट्रोल किया गया, यहां पर कोई काम होना चाहिए अगर अफगानिस्तान में आप लोग शांति बनाकर रखना चाहते हैं तो। ये बातें यहां पर बोली जाती हैं बार बार। पर लेकिन जो कंडीशन निकल कर आती है वो ये आती है कि इवन जब यहां पर तालिबान के साथ में USA बात कर रहा है तो अफगानिस्तान को उसका पार्ट ही नहीं बना रहा है, यानी कि USA डायरेक्ट तालिबान के साथ में बात कर रहा है और तालिबान ये बोलता है कि अफगानिस्तान गवर्नमेंट इसमें नहीं आएगी, क्योंकि तालिबान जो है वो अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को वैलिड मानता ही नहीं है। तो यहां पर कहां से जो चीजें हैं वो नॉर्मलाइज यहां पर हो पाएंगी। तो जब से USA यहां पर बात कर रहा है तालिबान के साथ में सीधा बात कर रहा है, अफगानिस्तान की गवर्नमेंट के साथ में कोई बात ही नहीं चल रही है, ओनली तालिबान के साथ में बात कर रही है। तो तालिबान के साथ में अगर बात की जा रही है उस टाइम पर अफगानिस्तान की आर्मी के ऊपर भी अटैक किया गया तालिबान के द्वारा, तो USA ने कुछ नहीं बोला, तालिबान ने बोला मैंने बस ये आप लोगों से डील किया कि तुम्हारी जो फोर्स है उसके ऊपर अटैक नहीं करूंगा, अफगानिस्तान की फोर्स के ऊपर अटैक करूंगा। यानी कि जो डोनाल्ड ट्रंप साहब है वो अपना विड्रोल यहां पर करने के लिए अफगानिस्तान के सामने घुटने टेक चुके हैं। और यहां पर घुटने टेकने का उनका बेसिक पर्पज ये भी है क्योंकि इलेक्शन आ रहे हैं नवंबर के महीने में, उसको जीतना है। अब तक अगर देखा जाए तो यहां पर कितने जो प्रेसिडेंट USA के चले गए, जबकि अफगानिस्तान के साथ में इनकी जो सिचुएशन चल रही है, 2001 में जॉर्ज डब्ल्यू बुश के द्वारा एंट्री की गई थी अफगानिस्तान में, तो इनका टाइम ड्यूरेशन यहां पर चला गया। 2009 में बराक ओबामा आए, वो चले गए, और 2013 में, मतलब 2013 से जब से यहां पर डोनाल्ड ट्रंप चल रहे हैं, अब यहां पर अब ये आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, ये यहां पर चीजों को लीड करके चल रहे हैं। यानी कि कंडीशन यहां पर आप लोग बोल सकते हैं कि आज की डेट में डोनाल्ड ट्रंप है यहां पर, जब से बराक ओबामा यहां से गए तब से डोनाल्ड ट्रंप के हाथ में यहां पर यह बागडोर आई हुई है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, इन्होंने तो आते टाइम ही यहां पर कि मैं बोल दिया था कि मैं यहां पर अफगानिस्तान से विड्रॉल करूंगा, अपने लोगों को वहां पर नहीं छोड़ूंगा। तो ये पहले से ये बातें बोल रहे हैं, जबकि प्रेसिडेंट 2016 में बने तो पहले से ही ऐसी हरकतें कर रहे थे और वही हरकतें इनके द्वारा की गई। आते ही सबसे पहले इनके द्वारा यह बोला गया कि हम लोग यहां पर अपनी फोर्स को नहीं रखेंगे, आखिर हम लोग अपने लोगों को इनके बीच में क्यों मरवा रहे हैं। तो बिजनेसमैन आदमी है, बिजनेसमैन दिमाग चलाया और इन्होंने आते ही सबसे पहले ये स्टेप उठाया। अपनी कंट्री के बारे में अगर हम लोग बात करें तो हमारी कंट्री की हालत जो है थोड़ी खस्ता है। रीजन क्या है? रीजन ये, जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया, अगर आप लोग कहीं बाहर जाते हैं तो अपने सारे पैसे जो है वो एक पर्स में नहीं रखें। सोचिए अगर आप लोग एक पर्स में सारे पैसे रखकर जा रहे हैं और आप लोगों का पर्स चोरी हो जाए तो ऐसी कंडीशन हो जाए कि आप लोग घर पर भी वापस नहीं आएंगे ढंग से, या तो लोगों से मांग तांग के आएंगे या कोई ना कोई जुगाड़ करना पड़ेगा। हमेशा अपने पैसे जो हैं, कुछ पैसे आप लोग पर्स में रखिए, कुछ पैसे एक पॉकेट में रखिए, कुछ पैसे दूसरी पॉकेट में, और कुछ पैसे आप लोग बैग में भी डाल दीजिए। यानी कि अगर कल को अगर पॉकेट भी कट जाती है, आप लोगों का कोई पर्स भी चोरी कर लेता है, तो कुछ ना कुछ पैसे आप लोगों के बचे रहेंगे ताकि आप लोग वापस घर आ पाए, अपने आप को नॉर्मलाइज रख पाए। तो इसलिए यहां पर बोला गया है कि सारे एग जो हैं वो एक बास्केट में नहीं रखने चाहिए। हमारे सारे एग जो हैं, सारे अंडे वो गनी भाई साहब जो कि आज के प्रेसिडेंट है उनकी बास्केट में रखे हुए हैं। यानी कि हम लोग जो भी कर रहे हैं काम वो गनी भाई के साथ में मिलकर काम करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके चलते एक तो हमारी अप्रोच जो होती है वो लिमिटेड हो जाती है, यानी कि हम लोग बस गनी भाई के साथ में मिलकर रह गए, जबकि आज की डेट में प्रेसिडेंट अगर गनी भाई नहीं है, गनी भाई और अब्दुल्ला अब्दुल्ला दो प्रेसिडेंट है आज के डेट में अफगानिस्तान के अंदर। इन्होंने अपनी ओथ ली और इन्होंने अपनी ओथ ली, यानी कि दो प्रेसिडेंट हैं। तो सबसे बड़ी बात तो ये है, यहीं पर ही डिवीजन हो गया। अब जो लोग गनी भाई को मान रहे हैं वो गनी भाई को मान रहे हैं, जो अब्दुल्ला को मान रहे हैं वो अब्दुल्ला को मान रहे हैं। अगर हम लोग गनी भाई के पीछे लगे हुए हैं तो यहां से सीधी सीधी बात यह हो जा रही है कि कहीं ना कहीं हम लोग की अप्रोच जो है बहुत लिमिटेड हो जा रही है। तो हम लोग को अपनी अप्रोच में थोड़ा सा चेंज लाना पड़ेगा। ये सही तरीका नहीं है काम करने का कि हम लोग एक पर्सन के पीछे बने रहें। कल को अगर हार भी गए ये पर्सन तो कौन हमको फिर पूछेगा वहां पर। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हम लोगों को एक तरीके से एक ओवरऑल अप्रोच लेकर चलनी चाहिए। सॉरी, अगर बात करें आज के डेट में इंडिया का जो असिस्टेंस है यहाँ पर, ये आप लोग देखते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए, हेल्थ के लिए, एजुकेशन के लिए, ट्रेड के लिए, फूड सिक्योरिटी के लिए, और इसी के साथ में जैसे कई सारी चीजें अफगानिस्तान के जो यहाँ पर हमारी कंट्री में आकर लोग स्टडी भी करते हैं, वर्क इन इंडिया में यहाँ पर एक तरीके से सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाता है, तो काफी कुछ आप लोगों को देखने को मिलती है। यानी कि अफगानिस्तान के और हमारे रिलेशन जो है वो काफी अच्छे माने जाते हैं। यहां तक भी बोला गया कि अफगानिस्तान के जो मुसलमान है वो इंडिया को सेकेंड होम यानी कि दूसरा घर समझते हैं, पर लेकिन इस सेकेंड होम और दूसरा घर समझने में भी अभी थोड़ी सी अभी थोड़ी सी दिक्कत आ गई। वो दिक्कत कब से आई? जब से सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लेकर हमारी कंट्री में आ गया। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में साफ साफ बोला गया है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के जो लोग हैं वो हमारी कंट्री में नहीं आ पाएंगे, मेजोरिटी वाले, ओनली माइनॉरिटी वाले आ पाएंगे। और मेजोरिटी में कौन है? मेजोरिटी में मुसलमान है। तो ये जो मुस्लिम थे अफगानिस्तान के अंदर में जो अपनी कंट्री को सेकंड होम माना करते थे, वो भी कहीं ना कहीं इन सब चीजों को लेकर चिढ़े हुए हैं। कहीं ना कहीं उनको ये लगता था कि यार ये एक ऐसी कंट्री थी जहां पर हम लोग जाकर रह सकते हैं अगर हमारी कंट्री में कोई प्रॉब्लम होती है। और हमारी कंट्री कहीं ना कहीं एक एग्जाम्पल की तरीके से भी सेट थी कि एक ऐसी डेमोक्रेसी जो सबको साथ में लेकर चलती है। पर लेकिन ये सबका साथ सबका विकास वाला जो फंडा था इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लग जाता है इस पर्टिकुलर बिल को लेकर, जिसको सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हम लोग बोलते हैं। तो ये जो एक्ट हमारी कंट्री में लाया गया है, इसके चलते जो अफगानिस्तान में जो हमको इतना ज्यादा सपोर्ट किया जाता था, अब वहां पर भी ये बोला जा रहा है कि इंडिया कहीं ना कहीं एंटी मुस्लिम यहां पर होती जा रही है, कुछ ऐसी चीजें सेट की जा रही हैं। देखिए थोड़ी बहुत चीजें तो हर एक कंट्री में होती है, पर लेकिन कहीं ना कहीं एक पर्टिकुलर कंट्री के लिए परसेप्शन बन जाना तो फिर वो बहुत बड़ी बात हो जाती है, वरना छुटपुट घटनाएं हर एक कंट्री में होती है, वो आप लोगों को देखने को मिलती है। कभी यहां पर हिंदू को मारा जाता है तो कभी मुस्लिम को मारा जाता है, इतनी बड़ी कंट्री है तो ये चीजें देखने को मिलती रहती है। और कुछ तो होती हैं, कुछ उसको आग लगाकर बढ़ाने की कोशिश की जाती है। सब अपनी रोटियां सेकने के लिए आ जाते हैं। जब हिंदू के बारे में कुछ होता था मुसलमान रोटी सेकने आते हैं, मुसलमान के बारे में कुछ होता है तो हिंदू रोटी सेकने आ जाते हैं।
तो ये नॉर्मली कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी, पर लेकिन ये सही तरीका नहीं है, इससे हमारी ही कंट्री की जो इमेज है वो खराब होती है और इसके चलते कहीं ना कहीं हमारे इंटरनेशनल रिलेशन पर इसका इंपैक्ट पड़ता है। हमारी कंट्री की और भी बहुत सारी चीजें हैं जिनके ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि आज के में सबसे ज्यादा जो, जो रिमिटेंस हमारी कंट्री में आता है वो उन कंट्री से आते हैं जहां पर मुस्लिम डोमिनेटेड कंट्री है, जैसे यूएई हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया। तो हमारी कंट्री के बहुत सारे लोग जाकर वहां काम करते हैं और फिर पैसा घर भेजते हैं, तो हमारी कंट्री की इकोनॉमी पर डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है अगर हम लोग ऐसी हरकतें करते हैं। तो इन सब चीजों से हम लोग को ऊपर उठकर काम करना चाहिए। तो ये भी एक सजेशन यहां पर दिया गया है। नेक्स्ट अगर बात करेंगे आप लोग, जो हमारा एक तरीके से अगर ये बोल सकते हैं आप लोग, देखिए कई बार ऐसी प्रॉब्लम परसेप्शन को लेकर भी बन जाती है। जैसे मान लीजिए कोई पर्सन मेरे से मिला, ठीक है, और मेरे से मिलने आया, मान लीजिए आप लोग कहीं रास्ते में मुझसे मिलने मुझसे मिल गए और आप लोगों ने मुझे पहचान लिया और मुझे कहीं जल्दी में जाना है, मैं बहुत अर्जेंटली मान लीजिए किसी को ब्लड देने जा रहा हूं या फिर किसी बहुत अर्जेंट काम से जा रहा हूं और मैं आप लोगों से जल्दी में ज्यादा ज्यादा बात नहीं कर पाया और मैं वहां से निकल गया, तो आप लोग क्या बोलोगे, यार देख कितना भाव खा रहा था, ठीक है, कि बात भी नहीं की ढंग से। तो जबकि मैं और किसी प्रॉब्लम में था, तो यहां पर एक तरीके से परसेप्शन बन गया कि हाँ सही इंसान नहीं है। तो इस तरीके से कई सारे परसेप्शन कई सारे इंसान के बारे में आप लोगों को या मुझे भी या कई सारे लोगों को देखने को मिल जाते हैं। तो ये जो परसेप्शन बनता है वो एक अलग चीज होती है, पर लेकिन हमको अपने अच्छे काम करना नहीं छोड़ना चाहिए। यानी कि अफगानिस्तान को लेकर जो भी हम लोग एक तरीके से सपोर्ट प्रोवाइड करा रहे हैं, जैसे कि तीन बिलियन प्रोजेक्ट हम लोग यहाँ पर एक तरीके से असिस्टेंट प्रोवाइड करा रहे हैं, एक बिलियन का यहाँ पर ट्रेड हमारा, लगभग बीस मिलियन का प्रोजेक्ट आप लोग देखते हैं जो चाबहार में डेवलप किया जा रहा है, उसको आगे भी बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। यानी कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं यह है हमारी कंट्री और यहां से हम लोग चाबहार के साथ में कनेक्शन बनाकर अफगानिस्तान में एंट्री करने की कोशिश करते हैं। इसी के साथ में सेंट्रल एशिया के साथ में अपना कनेक्शन बनाने की कोशिश करते हैं। तो चाबहार पोर्ट जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। ग्वादर पोर्ट के साथ में इसको जरूर कंपेयर करिएगा। ग्वादर पोर्ट पाकिस्तान में डेवलप कर रहा है चाइना, ठीक है, चाबहार पोर्ट ईरान के अंदर डेवलप कर रहे हैं हम। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है और दोनों के बीच में लगभग बहत्तर किलोमीटर की डिस्टेंस है ओनली, तो इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट है ये स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो हमारी कंट्री इसमें काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही है। अफगानिस्तान की जो नेशनल आर्मी है उसको सपोर्ट प्रोवाइड कराती है, ब्यूरोक्रेट, डॉक्टर जो अदर प्रोफेशनल उनको ट्रेन भी किया जाता है कई बार हमारी कंट्री में। तो ये सारी चीजें देखने को मिलती है। मेजर प्रोजेक्ट जो हमारी कंट्री के द्वारा कंप्लीट किए गए, अफगानिस्तान की पार्लियामेंट तक हमने बनाई अभी यहां पर। इसी के साथ में अगर बात करें यहां पर, ये है यहां पर जो हाईवे है यहां पर जिसका नाम है जरांग देलराम, ठीक है, तो ये आप लोग देखते हैं यहां पर ये इंडिया के द्वारा बनाया गया। इसी के साथ में जो एक फ्रेंडशिप डैम, ये भी याद रखिएगा, सलमा डैम बहुत बार पूछा जा चुका है, एक बांध है अफगानिस्तान इंडिया फ्रेंडशिप बैंड, एक तरीके से डैम भी इसको बोला जाता है, तो ये भी हमारी कंट्री के द्वारा बनाया गया। दुनिया भर के छोटे छोटे प्रोजेक्ट जैसे स्कूल, हॉस्पिटल, वाटर प्रोजेक्ट इसके अफगानिस्तान में हमारे देखने को मिलते हैं। ये सारी चीजें पाकिस्तान को खलती है। पाकिस्तान हमेशा से कोशिश करता रहता है कि हमारे जो प्रोजेक्ट हैं वहां पर उनको अंडरमाइन किया जाए, इसलिए पाकिस्तान हमेशा उल्टी सीधी हरकतें करता रहता है। तो इसके चलते अब हमको भी अपनी अप्रोच थोड़ी चेंज करनी चाहिए। हम मिस्टेक कर रहे हैं कि अफगानिस्तान के पीछे पड़े हुए हैं, वो सॉरी अफगानिस्तान के बोल रहा हूं, गनी भाई के पीछे पड़े हुए हैं, यानी कि गनी को लेकर चल रहे हैं ओनली, जबकि प्रेसिडेंट आज के डेट में दो हैं। तो हम लोग को गनी और अब्दुल्ला के बीच में जो डिवाइड है उसको कम करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि दोनों के साथ में काम कर, मिलकर काम हम लोग कर सकें, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो हम लोग लगभग एक डेकेड यानी कि दशकों से जो हमारी टाई है उसको हम लोग और तरीके से लेकर चलना पड़ेगा थोड़ा सा।
अब तक हम लोग तालिबान को कंप्लीटली साइड में कर रहे थे, तो तालिबान को साइड में न कर कर तालिबान के साथ में मिलकर काम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर USA और जो तालिबान की डील हो जाती है बिना हमारे पार्टिसिपेट किए और कल को तालिबान पावर में आ जाता है तो फिर हमारे सारे जो भी एफर्ट अब लोग अब तक हमने किए वो सारे धरे के धरे रह जाएंगे। तो हम लोग को सोचना पड़ेगा हम लोगों को कैसे इसको लेकर चलना है। इसी के साथ में अगर बात करें यहां पर ईरान और USA के बारे में, तो आप लोग यहां पर देखते हैं ईरान और जो USA है आज की डेट में वो उसके बीच में अच्छे रिलेशन नहीं है, तो ईरान और USA के बीच में भी हम लोग अच्छे रिलेशन क्रिएट करने की कोशिश करा सकते हैं, तो ये भी एक पार्ट आप लोग बोल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहां पर बात करें, ये भी काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों को देखने को मिलेगी कि हम लोग एक मीडिएटरी का रोल यहां पर प्ले कर सकते हैं, क्योंकि USA के साथ में हमारे अच्छे रिलेशन है और ईरान के साथ में हमारे अच्छे रिलेशन है, तो इनके बीच में जो टेंशन है उसको हम लोग कम करने का अगर काम करेंगे तो चाबहार का प्रोजेक्ट भी हम लोग ढंग से डेवलप कर पाएंगे और अफगानिस्तान में जो पीस टॉक चल रही है उसका भी हम लोग प्रॉपर वे में पार्ट बन पाएंगे। तो हम लोगों को अपनी कंट्री की साइड से एक स्पेशल एनवॉय यहां पर अपॉइंट करना चाहिए अफगानिस्तान के लिए, ताकि सिचुएशन जो भी चल रही है उसको हम लोग ढंग से लेकर आगे बढ़ सकें। यानी कि हम लोगों को इस तरीके से नहीं कि हम लोग इग्नोर कर कर चीजों को चलते हैं, थोड़ा सा ध्यान देकर चीजों को चलना पड़ेगा। तो ये सारी सिचुएशन हम लोगों को करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये है यहां पर कंप्लीट जो आप लोगों के सामने इसका ये हो गया यहां पर बेसिकली जो आप लोगों के सामने क्वेश्चन, तो इसका आंसर आप लोग जरूर दीजिएगा, ठीक है। तो ये था काफी इंपॉर्टेंट जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। आइए अब नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट आप लोग इसको भी बोल सकते हैं, कई सारी और भी चीजें मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो इसके बारे में हम लोग यहां पर नजर डालते हैं क्या क्या बातें यहां पर इसके अंदर की जा रही है, ठीक है। तो इसके अंदर देखते हैं तो सबसे पहले यहां पर बात की जा रही है आज के डेट में अगर आप लोग देखेंगे जिस तरीके से सिचुएशन यहां पर बनी हुई है हमारी कंट्री में कोविड नाइन्टीन को लेकर, तो सोचने वाली कंडीशन है। सोचने वाली कंडीशन का मतलब क्या है, मतलब यहां पर सीधे सीधा आप लोग ये बोल सकते हैं कि एक साइड में तो आप लोग यहां पर ये देखिए कोविड नाइन्टीन की मार झेल रही है हमारी कंट्री, और दूसरी साइड में जो बहुत सारे केसेज हैं वो आप लोगों को बढ़ते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं।